जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। बहुत ही खास और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक हर एक भारतीय को देखना चाहिए और कभी भी अगर आपने अपनी ज़िंदगी में गणित पढ़ा हो तो ये आपको ज़रूर मालूम होना चाहिए कि आर्यभट्ट जी वो महान गणितज्ञ, वो महान खगोलीय वैज्ञानिक और वो महान हिंदुस्तानी जिसने जिन्होंने अपनी ज्ञान से पूरी दुनिया में हिंदुस्तान का लोहा मनवा दिया। उन्होंने पूरी मैथ की कायाकल्प ही पलट दी। मैथ के क्षेत्र में जो उनका योगदान था सराहनीय था, आज तक कोई उसे काट नहीं पाया जो इन्होंने मैथ के बारे में कह दिया। तो क्या कहा था मैथ के बारे में, इनका योगदान क्या था, इनका चरित्र चित्रण देखेंगे और जानेंगे इनकी प्रमुख रचनाएं, इनके प्रमुख ग्रंथ कौन कौन से हैं। तो आइए सबसे पहले जानते हैं बेसिक इनके जीवन के बारे में। आर्यभट्ट नाम ही काफ़ी है। तो आर्यभट्ट जी प्राचीन भारत के एक प्रसिद्ध गणितज्ञ अगर और खगोल शास्त्री थे। ओके, तो एक महान खगोल शास्त्री भी थे। ठीक है दोस्तों, इनका जन्म 476 ईस्वी में होता है। ये सन याद रखिए, 476 मतलब 500 ईस्वी से पहले की बात है। अब सोचिए कि 500 ईस्वी से पहले इन्होंने क्या-क्या क्रांतिकारी रिसर्च किए थे और कितना बड़ा योगदान दिया था गणित के क्षेत्र में। देखिए, इनके जन्म के स्थान में कुछ मतभेद है। कुछ इतिहासकारों का मानना है कि इनका जन्म महाराष्ट्र में हुआ था, जबकि कुछ इतिहासकारों का मानना है कि आर्यभट्ट जी का जन्म बिहार के पटना में हुआ था। वही पटना जिसे पहले पाटलिपुत्र के नाम से जाना जाता था। तो पाटलिपुत्र में कुसुमुस कुसुमपुर एक जगह है जहाँ पे इनका जन्म स्थान माना जाता है। इन्होंने नालंदा विश्वविद्यालय, जी हाँ दोस्तों, नालंदा विश्वविद्यालय, नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में हम दूसरे वीडियो में पढ़ेंगे, इसके इसके इतिहास के बारे में जानेंगे। मगर हाँ, इतना याद रखिए कि 476 ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। पटना के सॉरी पटना यानी कि पाटलिपुत्र के कुसुमपुर में हुआ था और नालंदा विश्वविद्यालय में इन्होंने पढ़ाई करी थी और नालंदा विश्वविद्यालय में ही ही ये अपना रिसर्च करते थे। अब आइए, आर्यभट्ट जी के चार प्रमुख जो ग्रंथ हैं, जो रचनाएं हैं, वो कौन-कौन से? आर्यभट्टीय हैं, 10 गीतिका है, तंत्र और आर्यभट्ट के सिद्धांत। इसमें जो सबसे मुख्य है वो आर्यभट्टीय है। ठीक है, आर्यभट्टीय, 10 गीतिका, तंत्र और आर्यभट्ट के सिद्धांत। अब आइए, ये देखिए, आर्यभट्ट को इन इनका सबसे प्रमुख और लोकप्रिय ग्रंथ माना जाता है। एक अन्य भारतीय गणितज्ञ भास्कर ने अपने लेखों में इस ग्रंथ को आर्यभट्टीय लिखा। तो आर्यभट्टीय को क्या कहते हैं? प्रमुख ग्रंथ मानते हैं। इसमें बहुत सारे विषयों जैसे खगोल विज्ञान, गोलीय त्रिकोणमिति, अंक गणित, बीजगणित और सरल त्रिकोणमिति का वर्णन है। और सबसे खास बात यह है कि आर्यभट्ट ने जो पूरे गणित को कहीं भी गणित की भाषा में नहीं, 1 2 3 4 से मैथ को नहीं पढ़ाया, इन्होंने संस्कृत में ही पूरे गणित को पढ़ा दिया। इन्होंने गणित और खगोलीय विज्ञान के अपने सारे आविष्कारों को श्लोक के रूप में लिखा है। श्लोक के रूप में संस्कृत भाषा में ये जो लिख के गए चले गए, आज तक कोई उसे काट नहीं पाया। आगे देखिए, पूरे विश्व में कॉपरनिकस ने लग, कॉपरनिकस ने पूरे विश्व को बताया था कि पृथ्वी गोल है और पृथ्वी चक्कर लगाती रहती है, पृथ्वी अपने ध्रुव पे घूमती रहती है। लेकिन जब कॉपरनिकस ने बताया था उससे एक हजार साल पहले ही आर्यभट्ट जी अपने श्लोक के माध्यम से लिख चुके थे। क्या लिख चुके थे? कि पृथ्वी गोल है और वह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है। कॉपरनिकस से एक हजार साल पहले ये एक भारतीय, वो भी नालंदा विश्वविद्यालय यानी कि पटना पाटलिपुत्र बिहार के रहने वाले आर्यभट्ट जी कॉपरनिकस से एक हजार साल पहले ही उन्होंने दुनिया को बता दिया था कि पृथ्वी गोल है। उस समय कोई दूरबीन नहीं था, कोई अंतरिक्ष पे नहीं गया था, कोई भी कहीं किसी ग्रह पे नहीं गया था, उस समय उन्होंने बता दिया। अब ये जान के आप भी गर्व करेंगे कि आप एक हिंदुस्तानी हैं। उन्होंने गणित और खगोल विज्ञान में ऐसे ऐसे योगदान दिए, क्रांतिकारी उनके रिसर्च रहे। आइए देखते हैं। सबसे पहले पाई की खोज उन्होंने की थी। एक उन्होंने अपने एक ग्रंथ लिखा था, उन्होंने एक श्लोक लिखा था। उस श्लोक के माध्यम से 500 ईस्वी में, 500 ईस्वी में बता दिया था, 500 ईस्वी में, एग्जैक्ट डेट नहीं। देखिए, आधुनिक युग में पाई का मान सबसे पहले 1706 ईस्वी में विलियम जॉन्स ने बताया था, जबकि भारत के महान गणितज्ञ आर्यभट्ट जी ने पांचवी सदी में, मतलब 500 ईस्वी में, पांचवी सदी में पाई का सटीक मान बता दिया था, मान बता दिया था। समझ में? उन्होंने एक श्लोक लिखा था संस्कृत में, क्या लिखा था ये देखिए। उन्होंने श्लोक लिखा था, क्या लिखा था भाई संस्कृत में श्लोक? उन्होंने लिखा था कि चतुराधिकम शतमष्ट गुणा, इसका क्या मतलब हुआ? चार अधिक, चतुराधिकम मतलब चार अधिक, किसमें? सत, सौ में चार अधिक, यहाँ देखिए, और अष्ट गुणा मतलब आठ गुणा, सौ में चार अधिक मतलब एक सौ चार और आठ गुणा और बासठ सौ का योग, और जब दो हज़ार से, सॉरी, बीस हज़ार से आप डिवाइड करेंगे तो वही क्या होगी, पाई की मान होगी। उन्होंने बताया क्या था कि जब आप सौ में चार अंक जोड़ के आठ से गुण, आठ से गुणा करके बासठ सौ ऐड करते हैं तो वह जो संख्या प्राप्त होगी वह एक वृत्त जिसकी त्रिज्या बीस हज़ार है की व्यास होगी, की सरकमस्टांसेस होगी, की परिधि होगी, सॉरी उसकी परिधि होगी। अब एक्चुअल में पाई क्या होता है थोड़ी सी इसके बारे में जान लीजिए। देखिए पाई जो वैल्यू होती है ना, किसी वृत्त के परिधि और उसके उसके त्रिज्या का रेशियो होता है। मतलब उसकी परिधि में जब आप त्रिज्या से भाग करेंगे तो प्राप्त वैल्यू पाई होती है। और उन्होंने 500 ईस्वी में कह दिया था कि अगर आप 100 में 4 जोड़ के 8 से गुणा करके बासठ सौ अगर जोड़ते हैं तो जो प्राप्त संख्या होगी ना वो बीस हज़ार त्रिज्या वाले वृत्त की परिधि होगी। उस समय उन्होंने बता दिया था।
देखिए, आर्यभट्ट ने पाई का मान दशमलव के चार अंकों तक बताया। इस खोज का वर्णन करते हुए आर्यभट्ट ने अपनी किताब गणित पाद में लिखा है कि सौ में चार जोड़ें, फिर आठ से गुणा करें और फिर बासठ सौ जोड़ें और बीस हज़ार से भागफल निकालें, इससे प्राप्त उत्तर पाई का मान होगा। पाँच सौ सदी में देखिए विलियम जॉन्स के 1706 में बताया था, उन्होंने सन 500 ईस्वी में बता दिया था कि पाई की वैल्यू अगर निकालनी हो तो अपने इस श्लोक के माध्यम, देखिए बिना मैथ के पूरी मैथ को उन्होंने संस्कृत में पढ़ा दिया था अपने श्लोक के माध्यम से। उनकी गणित के क्षेत्र में दूसरा योगदान क्या था, उन्होंने पृथ्वी की परिधि बता दी थी। उन्होंने बता दिया था कि ये जो पृथ्वी है ना, उसकी परिधि कितनी है, वो कितनी उसकी लंबाई है और कितनी उसकी चौड़ाई है। देखिए, आर्यभट्ट ने पृथ्वी की परिधि की लंबाई की गणना की, जो उन्होंने बताया था उनतालीस हज़ार नौ सौ अड़सठ किलोमीटर बताया था, जबकि आज दूरबीन और अंतरिक्ष का सफ़र करने के बाद आज के वैज्ञानिक चालीस हज़ार पचहत्तर मानते हैं। उन्होंने कितना बताया था, उनतालीस हज़ार नौ सौ अड़सठ, और आज वास्तविकता इतने डेवलप होने के बाद आज चालीस हज़ार पचहत्तर मानी जाती है, मतलब केवल जीरो पॉइंट दो परसेंट की अंतर है। आधुनिक विज्ञान के लिए आज भी यह आश्चर्य की विषय है कि उस समय इस तरह की गणना किस प्रकार संभव है। तो उनका दूसरा योगदान क्या था कि उन्होंने पृथ्वी की परिधि बताई थी। उनका योगदान यही खत्म नहीं हुआ था, उन्होंने शून्य की खोज की थी। शून्य की खोज आप इसको कह सकते हैं, उन्होंने अस्थाई मान बताया था। अस्थाई मान का मतलब प्लेस वैल्यू बताया था। उन्होंने, आर्यभट्ट ने शून्य की खोज, उन्होंने अपने ग्रंथ में एक श्लोक लिखा। कौन सा श्लोक लिखा भाई, यहाँ देखिए, एकम च दसम च शतम च, इसका क्या मतलब हुआ देखिए, अर्थात एक दस, एक दस शत मतलब सौ, सहस्त्र मतलब हजार, आयुति मतलब दस हजार, नियुति मतलब एक लाख, प्रयुति मतलब दस लाख, कोटि मतलब एक करोड़। उन्होंने कह दिया था कि एक दस सौ हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़ में जो एक संख्या उसके बाद की संख्या है ना, ये उसकी दस गुना है। देखिए, प्रत्येक पिछले स्थान वाले से अगले स्थान वाला दस गुना है। अन्य शब्दों में कहें तो किसी संख्या के आगे शून्य लगाते ही उसका मान दस गुना बढ़ जाता है। उन्होंने कहा था कि एक और उसके आगे दस जो है ना, इन दोनों ये जो है वो इसका दस गुना है। और अगर दस और सौ की बात करें तो ये जो सौ है वो इसका दस गुना है। उन्होंने उस समय प्लेस वैल्यू आज हम जो निकालते हैं ना, अगर इसका प्लेस वैल्यू निकालेंगे तो ये इकाई के स्थान पे है तो इसका दस होगा, ये दहाई के स्थान पे है तो इसका सौ होगा। उन्होंने उस समय बता दिया था कि एक शून्य जब आप लगाएंगे तो उसकी वैल्यू दस गुना बढ़ जाएगी उस समय, वो भी संस्कृत में बता दिया था। ठीक है, तो ये संस्कृत में बता दिया था।
इनकी एक और खोज क्या थी दोस्तों, गणित के क्षेत्र में इन्होंने पूरी त्रिकोणमिति को खोज दिया था उस समय। आर्यभट्ट का त्रिकोणमिति के क्षेत्र में बहुत महत्वपूर्ण योगदान रहा। उन्होंने अपने ग्रंथ में आर्य सिद्धांत में साइन, कोसाइन, वर्साइन तथा इनवर्स साइन, साइन इनवर्स की भी खोज उन्होंने कर दी थी। किसने? आर्यभट्ट जी ने। बीजगणित में, बीजगणित में उन्होंने खोज किया था। आर्यभट्ट ने वर्गों एवं घनों की श्रृंखलाओं का जोड़ संस्कृत की श्लोक में बता दिया था। One square plus two square plus three square की वैल्यू कहाँ तो की, अनंत तक की बात कर रहा हूँ मैं। उन्होंने one two Q plus three Q plus four Q की संस्कृत के श्लोक के माध्यम से उन्होंने बता दिया था। उनकी और कंट्रीब्यूशन देखते हैं, उनकी और योगदान देखते हैं। अब खगोल के विज्ञान में, तो खगोल के विज्ञान में सबसे पहले आप ऑलरेडी जानते हैं कि उन्होंने पृथ्वी की लंबाई चौड़ाई बताई थी, पृथ्वी की परिधि बताई थी, और आर्यभट्ट जी ने ही बताया था कि विज्ञान के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान दिया। आर्यभट्ट ने यह सिद्ध किया कि पृथ्वी अपने अक्ष पर निरंतर घूमती रहती है, जिसके कारण आकाश में तारों की स्थिति परिवर्तन होती है। ठीक है, तारों की स्थिति परिवर्तन होती है, क्यों? क्योंकि पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती रहती है। इसकी खोज भी किसने करी थी? आर्यभट्ट ने बताया था। अच्छा, गोलपाद में स्पेस साइंस की बहुत महत्वपूर्ण जानकारी की व्याख्या की गई है। आर्यभट्ट ने अपने ग्रंथों में सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण के वैज्ञानिक कारणों को बताया कि सूर्य ग्रहण क्यों लगता है और चंद्र ग्रहण क्यों लगता है। आर्यभट्ट जी ने यह भी बता दिया था कि, कि चंद्रमा और अन्य ग्रहों के पास अपना कोई स्वयं का प्रकाश नहीं होता, वह सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं, सूर्य के प्रकाश से प्रकाशमान होते हैं या प्रकाशित होते हैं, वो आर्यभट्ट जी ने बताया था। आर्यभट्ट ने खगोल विज्ञान के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान दिया। ठीक है, आगे देखते हैं दोस्तों। आर्यभट्ट ने यह सिद्ध किया कि पृथ्वी अपने अक्ष पर निरंतर घूमती रहती है, और साथ ही साथ आर्यभट्ट ने क्या बता दिया, आर्यभट्ट ने यह भी बताया कि पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमते हुए सूर्य की परिक्रमा करने में तेईस घंटे छप्पन मिनट और एक एक सेकंड का समय लेती है, और, और एक साल में तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटे और बारह मिनट होते हैं। उस समय उन्होंने एक साल में दिन की संख्या बताई थी तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटे और बारह मिनट तीस सेकेंड। ठीक है दोस्तों, अब आइए देखते हैं। आर्यभट्ट जी ने खगोल विज्ञान के क्षेत्र में यह भी बताया था कि आर्यभट्ट ने यह बताया था कि सूर्य अब देखिए उन्होंने यह बताया था कि सूर्य सौ सौर मंडल, जो भी अपना सौर मंडल है उसका केंद्र कौन है, सूर्य है, और पृथ्वी और अन्य ग्रह उसकी परिक्रमा करते हैं, आर्यभट्ट ने बताया था। और आर्यभट्ट ने अपने ग्रंथों में में सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण की, की का वैज्ञानिक कारणों से सिद्ध कर दिया था। ठीक है, उन्होंने यह भी बताया था कि, कि चंद्रमा और अन्य ग्रहों के पास अपना प्रकाश नहीं होता। वही बातें मैं रिपीट कर रहा हूँ कि चंद्रमा और अन्य ग्रहों के पास अपना प्रकाश नहीं होता, वो सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं। और आखिरकार वह दुख की घड़ी आई जब ऐसे महान गणितज्ञ और खगोलशास्त्री हिंदुस्तान के वीर सपूत अब उन्होंने अपने प्राण त्याग दिए सन पाँच सौ पचास ईस्वी में, चौहत्तर वर्ष की अवधि में, चौहत्तर, चौहत्तर वर्ष की आयु में उन्होंने अपने प्राण त्याग दिए, वह स्वर्गवास हो गए। तो देखिए ये था हमारा हिंदुस्तान और ये था, आज हम बड़े कम आंकते हैं अपने आप को। एक शॉर्ट हम डिस्क्रिप्शन देख लेते हैं, कंक्लूज कर लेते हैं। उनका नाम भाई आर्यभट्ट, जन्म उनकी दिसंबर चार सौ छिहत्तर, उनकी मृत्यु पाँच सौ पचास चौहत्तर वर्ष की आयु में। जन्म स्थान अस्माकम महाराष्ट्र भी माना जाता है और पाटलिपुत्र पटना कुसुमपुरा भी माना जाता है। कार्यक्षेत्र गणितज्ञ, ज्योतिषविद और खगोल शास्त्री थे। कार्यस्थल नालंदा विश्वविद्यालय। रचनाएं आर्यभट्टीय, आर्य आर्यभट्ट के सिद्धांत, ये दो प्रमुख रचनाएं हैं। और योगदान में पाई की खोज, शून्य की खोज, त्रिकोणमितीय खोज, साइन कोसाइन, साइन इनवर्स की खोज और साथ ही साथ पृथ्वी की लंबाई की खोज और सौर्यमंडल में पृथ्वी के घूमने की खोज। तो ये सारी खोजें किसने करी थी? आर्यभट्ट जी ने। इसमें इसमें सोचिए, आप खुद सोच सकते हैं कि आज ये चीज़ें आपको आसान लग रही होगी, आप बीसवीं सदी में पढ़ रहे हैं, आप इन चीज़ों को कब जान रहे हैं? बीसवीं सदी में, यानी कि सन 2000 की ईस्वी में आप इन चीज़ों को पढ़ रहे हैं। लेकिन सोचिए कि उन्होंने कैसे इस चीज़ की खोज करी थी। सन जिनका जिनकी जिनकी जन्म कब हुई थी? चार सौ छिहत्तर और पाँच सौ पचास, मतलब उनकी मृत्यु ही सन पाँच सौ पचास ईस्वी में। आज आप दो हज़ार इक्कीस में पढ़ रहे हैं इन चीज़ों को, 2022 में अगर चीज़ों को पढ़ रहे हैं तो, तो सोचिए आज से 1500 साल पहले उन्होंने इन चीज़ों को कैसे बताया था। कोई भी उस समय आधुनिक उपकरण नहीं थे, कोई अंतरिक्ष पे नहीं था, फिर भी इस पृथ्वी पे रह के ही अपने ज्ञान और अपने अपने अध्ययन से उन्होंने इतनी बड़ी खोज करी थी। अगर आज हमारे पास ऐसे गुरु होते तो आज हमारा देश कहाँ होता। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। उम्मीद है कुछ चीज़ें समझ में आई। अब छोटी-छोटी बातें हम देख लेते हैं, कुछ क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं। सबसे पहले आपको क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि आर्यभट्ट जी के चरित्र चित्रण करिए, या फिर सवाल ऐसे भी पूछा जा सकता है कि आर्यभट्ट जी का गणित में क्या योगदान था, या फिर कुछ सवाल ऐसे पूछा जा सकता है कि आर्यभट्ट जी की प्रमुख रचनाओं के नाम लिखिए, या फिर ये पूछा जा सकता है कि आर्यभट्ट जी की, की प्रमुख और सबसे लोकप्रिय रचना कौन थी, तो आर्यभट्टीय थी। ठीक है, इन चीज़ों को याद रखिए। आर्यभट्ट की जन्म के बारे में भी पूछा जा सकता है और आर्यभट्ट के मृत्यु के बारे में भी पूछा जा सकता है। आप इसे ये भी पूछा जा सकता है कि नालंदा विश्वविद्यालय का, का क्या योगदान है, नालंदा, नालंदा विश्वविद्यालय के प्रकाश डालिए, तो आर्यभट्ट जी के बारे में पूछा जा सकता है कि आर्यभट्ट जी ने कहाँ पे अपनी अध्ययन पाई और उन्होंने कहाँ पे अपना कार्य किया। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, मैथ के B Ed D El Ed exam से भी और सी टेट और यू पी टेट के एग्जाम से भी। और हर एक भारतीय को मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर टाइम मिले तो आर्यभट्टीय जो ग्रंथ है उसकी आप हिंदी या इंग्लिश ट्रांसलेशन जिस भी भाषा में आप कंफर्टेबल हो ज़रूर पढ़िए। दोस्तों मेरी कोशिश थी कि अपने देश के इतिहास और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आर्यभट्ट जी के बारे में जो जानकारी मेरे तक है आप तक पहुंचा दूं। उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक करिए और प्लीज़ अपने एक दोस्त तक शेयर करिए ताकि वो भी आर्यभट्ट जी के इस महान महान योगदान को जान सके और वो खुद को प्राउड फील कर सके एक भारतीय होने पर। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद, जय।